यूट्यूब पर क्वालिटी कंटेंट की कमी नहीं है, बस उन्हें परखने में समय लगता है। ऐसे में हायर मैथमेटिक्स पर वीडियो ढूंढना और भी मुश्किल। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए और वीडियोस लाता रहूं। Now let's begin. Hello friends, welcome back to the another video of this playlist. Make sure that कि आपने इसका प्रीवियस वीडियो जरूर देखा हो। प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था how we can convert multiple integral to single integral. तो आज इस वीडियो में देखेंगे how we can convert initial value problem to Volterra integral equation. तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको पहले कुछ चीज़ें बता देना चाहता हूँ। अगर मैं किसी चीज़ को गलत प्रोनाउंस करूँ या फिर मुझसे लिखने में थोड़ी बहुत मिस्टेक हो जाए तो प्लीज़ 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 मुझे उसके लिए माफ़ कर देना। तो initial value problem बेसिकली होता क्या है, तो वो क्या होता है एक्चुअली में आपके पास एक ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन गिवन रहेगा एंड मोर ओवर उसके ऊपर कुछ इनिशियल कंडीशन दे देंगे। तो उस टाइप के प्रॉब्लम्स को हम कहते हैं initial value problem, जिसको IVP से भी शॉर्ट में बोला जाता है। तो IVP का मतलब होता है initial value problem. इसको हम कन्वर्ट करेंगे Volterra integral equation. अब Volterra integral equation क्या होता है, इस पर भी ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, आप चाहे तो देख सकते हैं, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। कन्वर्ट करना बहुत ही आसान है initial value problem to Volterra integral equation में, बट उसके लिए कुछ स्टेप्स है, कुछ प्रोसीजर है, अगर उसको आप फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पे हम बढ़ेंगे एक एग्जाम्पल से ताकि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाए। तो बढ़ते हैं सबसे पहले एग्जाम्पल पर। Example first, convert following initial value problem to equivalent Volterra integral equation. तो हमारे पास एक initial value problem गिवन है, मैंने आपको पहले ही बताया ये एक तरफ से डिफरेंशियल इक्वेशन रहेगा और उस पर कुछ इनिशियल कंडीशन गिवन रहे। तो बढ़ते हैं इसके सोल्यूशन की तरफ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर देखेंगे। इस डिफरेंशियल का इक्वेशन का ऑर्डर है टू। अब ऑर्डर कैसे फाइंड करते हैं, इस पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, लिंक इज इन डिस्क्रिप्शन। तो ऑर्डर है इसका टू ऑर्डर का डिफरेंशियल इक्वेशन है, तो जो ऑर्डर वाला टर्म है उसको यहीं पे रखेंगे, that is y double dash of x. और आपको पता है y double dash of x कहो या फिर y of dash of x करो, एक्चुअली में ये सब क्या है, आपके पास एक फंक्शन है that is y of x, या फिर उस y को हमने क्या किया गया है, डिफरेंशिएट किया गया है, टू टाइम्स डिफरेंशिएट किया गया, that is d square y upon d x square. Y dash का मतलब होता है d y by d x. ये टर्म्स आपको ऑलरेडी पता होगी क्योंकि आपने डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ा रखा है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो भी टर्म है ऑर्डर का उसको यहाँ रखेंगे, बाकी सबको उधर ट्रांसपोज कर देंगे। तो ऐसे में हमें मिल जाएगा कॉस एक्स, ये वाई ऑफ एक्स वहाँ जाएगा तो माइनस वाई ऑफ एक्स हो जाएगा, ठीक है। और इस टर्म को हम कहेंगे यू ऑफ एक्स। तो हमें क्या मिल गया, y double dash of x is equals to u of x. क्यों यू ऑफ एक्स है, क्योंकि एल एच एस पार्ट में ये जो आर एच एस पार्ट है, सॉरी ये जो आर एच एस पार्ट है, it is only function of x, इसीलिए इसको हम कह देंगे यू ऑफ एक्स और इसे कह देंगे हम इक्वेशन नंबर वन।
which is very important. तो ये हमें मिल गया इक्वेशन फर्स्ट, जो कि ये है हमारे पास। अब हम क्या करेंगे, जो भी इक्वेशन फर्स्ट आया इसको इंटीग्रेट कर देंगे both side with ranges zero to x. तो यहाँ पे हम लिख देंगे इंटीग्रेट बोथ साइड, दोनों तरफ इसको इंटीग्रेट कर देंगे और उसका जो लिमिट रहेगा जीरो टू एक्स में हम लिमिट कर देंगे। जहाँ जहाँ हम इसको इंटीग्रेट करने वाले हैं सबकी लिमिट रहेगी जीरो टू एक्स। तो यहाँ पे इंटीग्रेट कर देते हैं, that is zero to x y double dash of x d x which is same as integration zero to x u of x d x. आ, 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 एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, कभी भी इंटीग्रेशन में अगर उसके जो लिमिट्स है, अगर वो वेरिएबल है, जैसे कि यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे एक्स वेरिएबल प्रेजेंट है, तो अंदर जो भी फंक्शन होगा ना उस वेरिएबल का उसमें नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, y double x of x को टी से रिप्लेस कर देंगे। जैसा कि आपको पता है f of x is same as f of t. क्यों सेम है? क्योंकि बस हमने क्या किया, देखने का नज़रिया बदल दिया। जो भी इस फंक्शन के अंदर सिंबल था, सिंबल हमने बस चेंज कर दिया है, एक्स को रिप्लेस कर दिया टी से। तो सिमिलरली हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो इंटीग्रेशन का जो लिमिट है वहाँ पे एक वेरिएबल प्रेजेंट है, तो अंदर जो भी फंक्शन होगा उसके अंदर वो वेरिएबल प्रेजेंट नहीं होना चाहिए। इसीलिए हम हमेशा क्या करेंगे, यहाँ पे जो भी वेरिएबल होगा वहाँ पे हम सिंपली टी ले लेंगे और उसको इंटीग्रेट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू टी। तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा y double dash of t d t which is same as, और यहाँ पे भी हमको वही टर्म देखने को मिल जाएगा जैसा वहाँ पे हमने किया, ये हमें मिल जाएगा u of t d t. अब आगे से ये चीज़ें मैं नहीं बताऊंगा, सिंपली हम इसको ऐसा लिख के चलेंगे, ये बस एक्सप्लेनेशन के लिए मैंने जानबूझ के उसको रॉन्ग लिखा था, ठीक है। तो ये ऐसा हमें मिल गया। अब ये इंटीग्रेशन बोला है, इसको इंटीग्रेशन करोगे तो कितना मिल जाएगा, y double dash of t का इंटीग्रेशन होता है simply y dash of t, उसके रेंजेस कहाँ से हैं, zero to x which is same as, इसको एज इट इज़ रहने देंगे, एज इट इज़ रखेंगे यहाँ पे u of t d t. अब हमें पता है y डैश ऑफ टी, तो हम इसमें लिमिट पुट कर देंगे, that is y dash of x minus y dash of zero which is same as integration zero to x u of t d t. अब आप देखो ये जो y डैश ऑफ जीरो है ये ऑलरेडी हमें क्वेश्चन में गिवन है, इसीलिए इसे initial value problem कहते हैं। इसीलिए आप देख सकते हो y dash of zero already question में गिवन है जो कि है वन। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसकी वैल्यू हम पुट कर देंगे, तो हमें मिल जाएगा यहाँ पे सिंपली वन मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम डाल देंगे वन, बट माइनस वन है उसको वहाँ शिफ्ट कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, सिंपली प्लस वन मिल जाएगा। ये माइनस वन उधर जाएगा तो हमें प्लस वन मिल जाएगा, ठीक है। और ये जो नया इक्वेशन फॉर्म हुआ इसे हम कह देंगे equation number two, again which is very important क्योंकि आगे ये सब यूज होने वाला है। अब इक्वेशन टू में अभी भी यहाँ पे जो देख रहे हो, यहाँ पे अभी भी डिफरेंशिएशन पार्ट है, डेरिवेटिव पार्ट है। इसको कब तक इंटीग्रेट करना है, जब तक हमारा original function y of x ना मिल जाए तब तक इसको इंटीग्रेट करना है। तो अभी भी आप देख सकते हो यहाँ पे y डैश ऑफ एक्स है, तो अगेन हम क्या करेंगे, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, दोनों साइड इसको इंटीग्रेट कर देंगे। और मैंने पहले ही बताया जीरो टू एक्स उसका रेंज रहेगा, from ranging zero to x. तो अगेन यहाँ पे जब इसको इंटीग्रेट करेंगे तो हमें मिल जाएगा integration y dash of t, मैंने पहले ही बताया क्योंकि हमें y dash of t d t लेना है, ranges from zero to x which is same as integration of this term, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर रहे हैं, इधर का इंटीग्रेशन लिख दिया, यहाँ पे जब इंटीग्रेट करेंगे तो इंटीग्रेट दोनों टर्म में स्प्लिट हो जाएगा।
Integration of zero to one यहाँ पे हमें मिल जाएगा zero to x one d t plus integration zero to x u of t d t, but उसका ऑलरेडी इसको इंटीग्रेशन एक था, इसको हम इंटीग्रेट कर रहे हैं जीरो टू एक्स, इसीलिए यहाँ पे दो इंटीग्रेशन आ जाएंगे। एक पहले से इंटीग्रेशन था और इसको एक नया इंटीग्रेशन जो अभी हमने डिफरेंट इंटीग्रेट किया वो वाला सिंबल आ जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे हमने ले लिया, यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे डबल इंटीग्रेशन आ गया है। तो अभी हम क्या करेंगे, इस इंटीग्रेशन को सॉल्व आउट कर देंगे। तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, वाई डैश ऑफ टी का इंटीग्रेशन हमें सिंपली मिल जाएगा y of t d t, y of t मिल जाएगा ranges from zero to x, और यहाँ पे सिंपली वन का इंटीग्रेशन होता है t ranges from zero to x plus double integration zero to x u of t d t. अभी सिंपली हम लिमिट्स पुट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा y of x minus y of zero which is same as, जब हम यहाँ पे t की जगह पे x डालेंगे तो सिंपली मिल जाएगा x माइनस t की जगह पे जीरो पुट करेंगे तो जीरो मिल जाएगा, तो बस x रहेगा plus integration integration zero to x u of t d t. और इसको और अच्छे से लिख देते हैं, u of x यहाँ पे हमें मिल जाएगा that is u of x minus y of zero था, बट y of zero की वैल्यू कितनी है, जीरो है, which is same as x plus double integration zero to x u of t d t. ये हमें मिल गया। और उसको और अच्छे से लिख देते हैं तो हमें मिल जाएगा y of x which is same as x plus integration zero to x u of t d t. ये हमें जो भी नया बना, अब देखो यहाँ पे डेरिवेटिव पार्ट खत्म हो चुका है, यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन नहीं दिख रहा है, कहीं पे भी y डैश नहीं है, y डबल डैश नहीं है, सब वैनिश हो चुका है, सबका इंटीग्रेशन खत्म हो गया है। अब हम इसको और इंटीग्रेट नहीं कर सकते, तो ऐसे में ये हमारा लास्ट इक्वेशन बनेगा और इसे हम कहेंगे इक्वेशन नंबर थ्री। कब तक इंटीग्रेट करना है, जब तक यहाँ पे y dash derivative part vanish ना हो जाए तब तक इसको इंटीग्रेट करना है। तो हमें मिल गया इक्वेशन नंबर थ्री। अब आपको पता है हम कोई भी मल्टीपल इंटीग्रल को सिंगल इंटीग्रल में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे आपको मल्टीपल इंटीग्रल दिख रहा है, मतलब दो इंटीग्रल है, इसको हम कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हमें पता है, प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया है कि इसे कन्वर्ट कैसे किया जाता है। हमें मिल जाएगा y of x which is same as x plus दो इंटीग्रेशन है, मतलब one upon two minus one factorial that is one factorial integration zero to x x minus t whole raise to the power two minus one again one u of t d t. ये आ जाएगा इसका इंटीग्रेशन और इसे हम कहेंगे इक्वेशन नंबर फोर। इसको और सिंप्लीफाई कर देंगे तो हमें मिल जाएगा y of x which is same as x plus one upon one factorial is again one integration zero to x x minus t whole raise to the power one है, मतलब बस x माइनस टी आ जाएगा u of t d t. अब ये आ गया हमारा इक्वेशन नंबर फोर, इसको कहेंगे इक्वेशन नंबर फोर, इसको नहीं कहेंगे हम, सिंपली इक्वेशन नंबर फोर इसे कहेंगे, ठीक है। अब आप पूछ रहे होंगे यार तू तो हर जगह इक्वेशन दे रहा है, हर आंसर आने पर इक्वेशन दे रहा है, तो इस इक्वेशन का करना क्या है। एट दी एंड हम क्या करेंगे, ये जो भी हमने इक्वेशन ऑब्टेन किया, इक्वेशन वन टू थ्री फोर, इन सब के वैल्यू हम निकालेंगे और उन सबको पुट कर देंगे इक्वेशन नंबर गिवन इक्वेशन में, जो कि इक्वेशन नंबर ये जो हमारा गिवन है इसको स्टार बोल देंगे, गिवन स्टार में हम सबको पुटअप कर देंगे।
और एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आपने जो भी इक्वेशंस फाइंड किए, इक्वेशन वन टू थ्री फोर आप देख सकते हो, जो भी इक्वेशंस है उन सारे इक्वेशन में मल्टीपल इंटीग्रल नहीं होना चाहिए, सिंपली सिंगल इंटीग्रल होना चाहिए। अगर उस इक्वेशन में मल्टीपल इंटीग्रल है तो उसको आप कन्वर्ट कर लेना सिंगल integral equation में। फिलहाल यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो इक्वेशन थ्री था इसमें मल्टीपल इंटीग्रल था, इसीलिए हमने इसको कन्वर्ट कर लिया सिंगल इंटीग्रल में और इसको हम पुट करेंगे, ठीक है। तो ये जो इक्वेशन थ्री है हमने इसको कन्वर्ट किया मल्टीपल इंटीग्रल में, मल्टीपल इंटीग्रल से सिंगल इंटीग्रल में कन्वर्ट किया और इसको हम पुटअप कर देंगे इक्वेशन स्टार में। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम सिंपली लिख देंगे पुट इक्वेशन वन, या फिर हम लिखेंगे substitute, substitute equation one, substitute equation first, second and fourth, क्योंकि थर्ड है तो थर्ड मल्टीपल इंटीग्रल था, उसको हमने फोर्थ इक्वेशन में सिंगल इंटीग्रल में कन्वर्ट कर दिया। इन सबको हम कहाँ पुट करेंगे, इन इक्वेशन स्टार में पुटअप कर देंगे। तो इक्वेशन स्टार क्या है एक बार देख लो, y double dash of x चाहिए, but y double dash of x क्या है आप देख सकते हो, y double dash of x is cos x minus y of x. तो इन सब इक्वेशन को हमें पुटअप कर देना है इक्वेशन स्टार में। तो सबसे पहले कौन आ रहा है इसमें, y double dash of x। तो y double dash of x कौन देगा हमें, इक्वेशन फर्स्ट देगा। तो उसकी वैल्यू क्या है, u of x। तो यहाँ पे हम लिख देंगे सबसे पहले टर्म आएगा जो कि है u of x plus y of x। अब y of x कहाँ पर है, यहाँ पे आप देखोगे तो y डैश ऑफ x है, और एंड मोर ओवर यहाँ पे देख सकते हो इस डिफरेंशियल इक्वेशन में y डैश ऑफ x का टर्म ही नहीं है, तो इसका मतलब ये कहीं पर भी सब्सटीट्यूट नहीं होने वाला है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमें पुट करना है y ऑफ x की वैल्यू। y ऑफ x की वैल्यू हमने निकाल ली है जो कि है इक्वेशन फोर, और उसको यहाँ पे हम पुट कर देंगे। दैट इज यहाँ पे चल रहा है प्लस y ऑफ x, तो यहाँ पे हम लिख देंगे plus y of x that is x plus integration zero to x x minus t u of t d t which is equals to cos x. तो इसी किससे इक्वेट कर देना है, कॉस एक्स से इक्वेट कर देना है। एट दी एंड हम क्या करेंगे, u of x term को यहीं रखेंगे, बाकी सबको उधर ट्रांसपोज कर देंगे और हमें मिल जाएगा हमें हमारा प्यारा सा Volterra integral equation. तो u of x term यहीं पर है, बाकी सबको वहाँ ट्रांसफर कर देंगे। तो कॉस एक्स ऑलरेडी यहाँ पे था, ये एक्स वहाँ जाएगा तो माइनस एक्स हो जाएगा, ये इंटीग्रेशन उधर जाएगा तो minus integration zero to x x minus t u of t d t, ये हमें बन जाएगा। तो ये हमारा आ गया required equivalent Volterra integral equation. I hope guys आपको ये सॉल्यूशन इसका समझा होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो क्वेश्चन था वो थोड़ा छोटा था, क्योंकि इसके अंदर हमें सिंपली कितनी बार इंटीग्रेशन निकालना पड़ा, दो बार निकालना पड़ा, और उसके अंदर मल्टीपल इंटीग्रल सिर्फ एक बार बना। तो Next Video में हम देखेंगे एक और एग्जांपल जहाँ पे वो थोड़ा क्वेश्चन बड़ा होगा, लेंदी होगा, क्योंकि टेस्ट में थोड़े लेंदी क्वेश्चंस आते हैं, वहाँ पे बहुत सारे हमारे मल्टीपल इंटीग्रल बनने वाले हैं। ये सिंपल एग्जाम्पल था, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो अगर आपको जानना है तो लिंक दे दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ जाके उस वीडियो को देख सकते हो। तो मिलते हैं Next Video में। अगर मेरा पढ़ाया हुआ आपको समझ में आया है तो लाइक डिसलाइक जरूर कीजिएगा, ताकि हम समझ पाए कि आपकी पसंद क्या है। कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सबसे ज़रूरी बात, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, love you, take care, bye bye.